Hi everyone, my name is Tamanna Chaudhary. Welcome to NEET Adda247. I am your physics educator for NEET UG. बच्चों, इस वीडियो में मैं सिर्फ ये नहीं बात करने वाली हूँ कि कौन कौन से mathematical tool हैं जो आपको आने चाहिए अगर आप neet 2025 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं और फिजिक्स में आपका जो गोल है वो 180 ऑन 180 का है। इसके बारे में तो हम लोग बात करेंगे, साथ में ये भी बात करेंगे कि जो फिजिक्स के डिफरेंट डिफरेंट यूनिट्स हैं उन डिफरेंट डिफरेंट यूनिट्स को आने के लिए कौन से मैथमेटिकल टूल की तुम्हें रिक्वायरमेंट है। Because I am very sure कि कुछ ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जो अपने सिलेबस कवरेज को शुरू करेंगे बिल्कुल वैसे जैसे NCERT में चैप्टर्स लिखे हुए हैं कि पहले आ जाएगा मैकेनिक्स, फिर आ जाएगा थर्मल फिजिक्स, फिर दोबारा आ जाएगा मैकेनिक्स, फिर इलेक्ट्रोस्टैटिक्स और इसी तरीके से। लेकिन कुछ ऐसे स्टूडेंट्स भी हैं जो आगे पीछे करके करेंगे। क्या पता कोई ऐसा स्टूडेंट हो जो मॉडर्न फिजिक्स से शुरू करने वाला हो अपने प्रिपरेशन। तो एज ए नीट एस्पिरेंट आपकी जिम्मेदारी बनती है ये समझने की कि कौन से यूनिट के लिए कौन सा मैथमेटिकल टूल आना चाहिए, ताकि उस यूनिट की शुरुआत करने से पहले आप उन mathematical tools को बिल्कुल अच्छे से निपटा दो। ठीक है, तो शुरू करते हैं बच्चों फिर हम लोग हमारी आज की इस वीडियो को। तो मैंने ना इस तरीके से एक छोटा सा डायग्राम बनाया है, जैसे मैकेनिकल एनर्जी समझाई जाती है कि मैकेनिकल एनर्जी में आगे पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी, उसी तरीके से मैंने एक डायग्राम बनाया है जिसकी हेल्प से बहुत ही डायग्रामेटिकली ईजिली तुम लोग समझ सकते हो। तो देखो, ये तुम्हारे 6 यूनिट्स हैं। पहले तो आ गया मैकेनिक्स। मैकेनिक्स के अंदर आ जाता है काइनेमेटिक्स के दोनों chapters, laws of motion, work energy power, rotational mechanics, gravitation, SHM और वेव्स। फिर आ जाता है electrostatics, electric charges and fields and electric potential and capacitance. फिर आ जाता है मैग्नेटिक फिजिक्स, जिसमें है moving charges in magnetism, magnetism and matter, electromagnetic induction, alternating current and electromagnetic waves. फिर आ जाता है थर्मल फिजिक्स, जिसके अंदर है thermal properties of matter, thermodynamics और KTG। फिर आ जाता है मॉडर्न फिजिक्स, जिसके अंदर है dual nature of radiation and matter, atoms, nuclei और सेमीकंडक्टर्स। और लास्ट में आ जाता है आपका ऑप्टिक्स, जिसके अंदर है रे ऑप्टिक्स और वेव ऑप्टिक्स। अब इन सारे के सारे यूनिट्स के अलावा एक और हमारे पास चैप्टर है यूनिट्स एंड डिमेंशंस। तो वो एक ऐसा चैप्टर है जो तुम्हारे पूरी की पूरी फिजिक्स में तुम जो कुछ भी करने वाले हो ना उसका बेसिस है। तो उसको समझने के लिए कोई भी मैथमेटिकल टूल की रिक्वायरमेंट नहीं है। मैं तो बोल रही हूँ वो इतना ज़्यादा बेसिक है कि तुम उसी को एक बेसिक मैथमेटिकल टूल मान सकते हो। बाकी अगर मानो मैं अब बात करूँ कि कौन से यूनिट के लिए कौन से मैथमेटिकल टूल की रिक्वायरमेंट है, तो देखो जितने भी मैथमेटिकल टूल्स हैं उसमें से जो सबसे इंपॉर्टेंट मैथमेटिकल टूल है वो है वेक्टर्स। वेक्टर्स में सब कुछ, चाहे मैं वेक्टर्स क्या होते हैं, उनकी प्रॉपर्टीज़ क्या हैं, कैसे ऐड किया जाता है, कैसे सब्ट्रैक्ट किया जाता है, dot product, cross product, each and everything which is associated with vector. ये वेक्टर आता है मैकेनिक्स में, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में और मैग्नेटिक फिजिक्स में। मतलब मैं बोल रही हूँ बच्चों, तुम लोग मान के चलो अगर तुम्हें वेक्टर्स नहीं आता है ना, मतलब तुम लोगों को ना रोटेशनल मैकेनिक्स में नहीं दिक्कत होगी। तुम्हें रोटेशनल मैकेनिक्स में जो जब टॉर्क आएगा ना, तो क्रॉस प्रोडक्ट में दिक्कत होगी। तुम लोगों को जब डिफरेंट डिफरेंट फोर्सेज आएंगे उनको समझने में दिक्कत नहीं होगी, वेक्टर्स के साथ कैसे डील किया जाता है, उनको कैसे ऐड और सब्ट्रैक्ट किया जाता है, उसमें दिक्कत होगी। तुम लोगों को रिलेटिव मोशन में दिक्कत नहीं होगी, तुम लोगों को दिक्कत एक्चुअली में होगी कैसे वेक्टर्स को सब्ट्रैक्ट किया जाता है। अगर ये सारी चीज़ें तुम लोग पहले नहीं निपटाओगे तो इसीलिए प्लीज़ इंश्योर करना कि सबसे पहले तुम लोग वेक्टर्स और वेक्टर से एसोसिएटेड जितने भी चीज़ें हैं सबसे पहले उसको कंप्लीट करना। अगर तुम लोग कंप्लीट कर लोगे ना तो मैं एक फिजिक्स एक्सपर्ट हूँ, मैं अच्छे से जानती हूँ कि what is not and what is when it comes to physics. अगर तुम वेक्टर्स को अच्छे से निपटा लेते हो तुम्हें इन तीनों में कोई भी दिक्कत नहीं होगी, कभी भी कुछ भी समझने में दिक्कत नहीं होगी। फिर बाद में बच्चों अगर मैं और यूनिट्स की बात करूं तो देखो इसके अंदर तो वेक्टर्स आते हैं, इनके अंदर वेक्टर्स नहीं आते, और जितने भी mathematical tools हैं वो दोनों में आते हैं। ऑब्वियसली बात है इनमें इन यूनिट्स में बहुत ज़्यादा है mathematical tools, वेक्टर्स तो सिर्फ इसी में है, लेकिन जो और जो mathematical tools है जैसे कैलकुलस हो गया, integration, differentiation, basics of trigonometry हो गया, ग्राफ्स और स्लोप्स हो गया, और बिल्कुल बेसिक्स ऑफ लॉग और एंटी लॉग, अगर मैं इनकी बात करूं, ठीक है, तो ये मेजरली यहाँ पर आते हैं, लेकिन कुछ कुछ जगह पे तुम लोग को यहाँ पर भी देखने को मिलेंगे। ऐसा समझते हैं कि बिल्कुल बेसिक्स ऑफ कैलकुलस को 1 दे देते हैं और जो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया कैलकुलस है उसको 10 दे देते हैं। तो यहाँ पर 1 से 10 तक हर तरीके के एप्लीकेशन आएंगे, लेकिन यहाँ पर जब कैलकुलस आएगी ना वो 1 से 2 तक आएगी। मतलब तुम समझ रहे हो कि ये ऐसे यूनिट्स हैं जिसके अंदर वेक्टर के अलावा सारे के सारे mathematical tools हैं, ये ऐसे यूनिट्स हैं जिसके अंदर वेक्टर्स और सारे के सारे mathematical tools हैं। फ़र्क बस इतना है कि ये जो mathematical tools है वेक्टर्स के अलावा बहुत ही लो लेवल के यहाँ पर प्रेजेंट है और हाई लेवल और लो लेवल दोनों के यहाँ पर प्रेजेंट है। सो I am hoping कि अभी तुम लोगों को एग्जाम पैटर्न, मतलब किस तरीके से एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करनी है वो तुम लोगों को अच्छे से समझ आ चुका हो। बाकी बच्चों अगर मानो मैं अब बात करती हूँ उन सारे के सारे स्टूडेंट्स से जो मुझसे ही पढ़ना चाहते हैं कि यार दी मैथमेटिकल टूल छोड़ो ना, आप ऐसा करो पूरी की पूरी फिजिक्स हमसे आप ही पढ़ा दो, क्योंकि हम आपसे जुड़े थे लास्ट के 2 महीनों में, हम आपसे जुड़े थे लास्ट के 3 महीनों में, हम ये पूरे के पूरे mathematical tools तो आपके साथ करना ही चाहते हैं, लेकिन हम पूरी की पूरी फिजिक्स आपसे करना चाहते हैं, पढ़ना भी आपसे चाहते हैं, रिवाइज भी आपके साथ करना चाहते हैं, प्रैक्टिस भी आपके साथ करना चाहते हैं, मॉक टेस्ट भी आपके साथ देना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि आप पूरी की पूरी फिजिक्स की जिम्मेदारी हमें हमारी ले लें और उसी तरीके से बायोलॉजी और केमिस्ट्री की भी जिम्मेदारी हमारे टीचर्स ले लें। तो बच्चों तुम लोग महापैक को ज्वाइन कर सकते हो। महापैक बेसिकली एक सिंगल सब्सक्रिप्शन है अड्डा 247 की। इस सब्सक्रिप्शन लेने का जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। अगर आप ये सब्सक्रिप्शन ले लेते हैं ना तो पूरे के पूरे साल में जो पीसीबी का आपका कवरेज होगा, रिवीजन होगा, जितने भी प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं, ठीक है, ये सारी की सारी चीज़ें कवर्ड होगी। मतलब neet 2025 के लिए अगर आप सिंगल पेमेंट में अपनी सारी की सारी रिक्वायरमेंट्स को मीट करना चाहते हैं, ये ना हो कि हम 5-6 महीनों के बाद कोई क्रैश कोर्स लेके आएँ और फिर तुम्हें वो ख़रीदना पड़े, या फिर हम टेस्ट सीरीज़ लेके आएँ वो तुम्हें ख़रीदना पड़े, बिल्कुल भी नहीं।
neet 2025 के लिए अगर सिंगल पेमेंट में तुम लोग सारी चीज़ें अनलॉक करना चाहते हो तो इस महापैक को खरीद सकते हो। इसके अंदर पूरी पीसीबी कवर्ड होगी, डिटेल क्लासेस भी होंगी, इसके अंदर सारे फ्यूचर के कोर्सेज भी तुम्हारे लिए अनलॉक्ड होंगे, इसके अंदर टेस्ट सीरीज़ भी होंगी, इसके अंदर जो डीपीपी है वो तुम्हारे घर तक पहुंचाई जाएगी। और इसके अंदर ना बच्चों 18 बुक्स का एक क्वेश्चन, एक बुकलेट है, मतलब 18 बुक्स का एक सेट है जो सेट तुम लोगों को घर तक पहुंचाया जाएगा, जिसके अंदर थियोरी भी होंगी, कंसेप्ट्स भी होंगे, क्वेश्चंस भी होंगे और उनके सोल्यूशंस भी होंगे। इसके अंदर मेंटरशिप बैच भी है, 3D learning भी है। और अगर आपको कभी भी लगे कि एक टॉपिक आपका वीक है और आप उसके ऊपर क्विज़ की फॉर्मेट में क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना चाहते हैं या फिर आप PDF के फॉर्मेट में क्वेश्चंस को डाउनलोड करना चाहते हैं तो वो वाला ऑप्शन भी RNA के फॉर्मेट में आपके पास अवेलेबल रहेगा। लिमिटेड ऑफर चल रहा है, अगर आप GNT99 code लगाओगे तो आपको बिल्कुल फ्लैट 25% ऑफ मिल जाएगा और पूरी की पूरी PCB की जो आपकी प्रिपरेशन है neet 2025 के लिए वो अनलॉक हो जाएगी, है ना। ये मैं तुम लोगों को बताना चाहती थी। तो बच्चों ये जो है 13 मई से शुरू हो रहा है और जब 13 मई आएगा ना तब मैं तुम लोगों को ओरिएंटेशन देने वाली हूँ, पूरा बताने वाली हूँ कि हम साल भर में किस तरीके से पढ़ने वाले हैं। और फिर बाद में यही जो basic mathematical tools मैंने यहाँ पर लिखे हैं उन्हीं basic mathematical tools को मैं बिल्कुल अच्छे से कवर करवा दूँगी, DPP दे दूँगी, प्रैक्टिस करवा दूँगी, ताकि हम लोग फिर फाइनली हमारी फिजिक्स की सिलेबस कवरेज को शुरू कर सकें। That is all for this session everyone. Hopefully आपको ये जो सेशन है फ्रूटफुल लगा हो। अगर कोई भी क्वेरीज हैं, if you want me to make video on any topic, let me know in the comment section. That is all everyone. Like कीजिएगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर इस चैनल के ऊपर नए हो। जल्दी से तुम वन महापैक को खरीद लो क्योंकि हमारी जो क्लासेज हैं शुरू होने वाली हैं 13 मई से। That is all, bye bye.